कि अज़िए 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 आप से उसके बाहरी में बात चुब बना देता है। अपनी गेहरी जगा बना चुकी है। आप जानते हैं उसका नाप। प्रिष्टाचार उर्फ दीमा। प्रिष्टाचार लोग कितने स्वारती होकर हमारी देश का भविष्ट्रिय बिगारते हैं। पर मुझे तो यह भी समझाता कि लोग नाइंसाफी और महनत में से नाइंसाफी चुलकर ब्रिष्टाचार क्यूं फैलाते हैं। उफ यह ब्रिष्टाचार पर मकेले से खतम भी थोड़ी न कर सकते हैं। चलिए वैसे बाते छोड़ी और खाना खाईए। वैसे बात हैं। आखिर हम केले क्या हूं करेंगे। बंटी, बेड़ा बंटी। हाजी पापाजी। कल तुम्हारे एंटेक्स एक्जाम का रिजर्ट आने वाला था ना। वैसे एक्जाम अच्छा तो दिया था ना। हाँ, हाँ, पूरी मेहनत से क्या था हो। और मेरा फर्स्ट ताइड में एंटेक्स एक्जाम प्लियर हो जाएगा। देख लेना। हो ना चलिए, बंटी सार परवाद चले जाएंगे। मुम्मी पापा जली आ ये मेरा रिजर्ट अप्लोड हो गया है। प्लियर हो। वह नू। क्या हुआ?? नहीं पापा असा नहीं हो सकता। मैं चाय नंबर से रह गया। कोई बात नहीं। रुख जा, ऐसा कुछ नहीं होगा, मैं करता हूँ। हेलो, नमस्ति मांत्री जी हाजी मैं मिर्शा जी बोर रहा हूं। नमस्कार, नमस्कार हाजी आपसे कुछ जरूरी कान था। जी बोलिये, हम तो आपकी सिवा में हमेशा आजिर हूं। हाजी बात यह है न, मेरे बेटे का एंट्रेंस एक्जाम का रिजल्ट आने वाला था, वह चार नंबर से तीछे रह गया है मेरा बेटा। तो कुछ हो सकता है क्या। वह तो सब सकता है बस। आप चाहे पाली की जिन्दा मत कीजिए, वह आपके समय पर पहुच जाएगा। ठीके मैं फिर आपको बाद मैं बताता हूं। देखो, डी-एचडी इनिवर्सिटी में है क्या कोई अपना आदमी। संदेश बिजवा उन्हें कि हमने उन्हें याद किया है। हलो सर, कैसे हैं। नमश्कार, हम तो अच्छे हैं पर हमारा कोई परिशान है इसलिए हमें अच्छा नहीं लगता। कौन परिशान है सर। हैं हमारे कोई चाहने वाले। उनका बेटा सिस चार नम्ब्रों की वज़े से बिकॉम का इंट्रेंस पास नहीं करता। मैं के कर सकता हूं सर। वो सब यूनिवर्सिटी के रूल्स है। जो इंट्रेंस पास करेगा वो एड्मिशन के लिए रेजिवाल होगा। क्राइटेरिया है सर। डोंट तेल मी अनिधिंग अबोग क्राइटेरिया रूल्स और जैसे आपका काम हो सकता है वैसे सब हो सकता है। तुम्हें तुम्हारा हिस्सा मिल जाएगा। जस्ट डू यॉर्बर। क्राइटेरिया पूरा करने के लिए कभी कॉलेज विजिट कर सकते हैं। अपने बेटे का एड्मिशन जो हो गया है। खान जी बंटी के बापा अभी लाती हूँ। चलिए बंटी का साथ तो बच गया। कहते हैं न अंत भला तो सब भला। पर यह अंत नहीं है। यहीं से तो शुरुवात होती है ब्रश्टाचार की। क्या इसके लिए से गौर्श्टाचार नाम की दीमक को पहले ही देश से निकाल फेका होता तो यह पूरे देश में अपने पैर ना बसारता पर अभी भी देर नहीं हुई है। अगर हम आज से ही बिग नोटु करप्शन का पैस कंट्रोल कर इस ब्रश्टाचार नाम की दीमक को देश से निकाल फेके। धन्यवाद, जैहिन, जैभारत